नमस्कार दोस्तों, मैं umesh sanodiya आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vivek G K and maths class में। दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे एक्सीलेंस स्कूल और मॉडल स्कूल प्रवेश परीक्षा 2023 की तैयारी के लिए हम Science के कुछ क्वेश्चनों को देखेंगे, जिसमें हम फिजिक्स भौतिक विज्ञान के अंतर्गत मात्रकों के बारे में देखेंगे, जिसमें यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि फिजिक्स मात्रक यूनिट यूनिट क्या कहलाती, मात्रक क्या कहलाते हैं। किसी भी भौतिक राशि के मापन के लिए एक मानक की आवश्यकता होती, इस मानक को उस भौतिक राशि का मात्रक कहते हैं। मात्रकों को दो भाग में हम विभाजित कर सकते हैं, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक जो है दो प्रकार से हम इसको विभाजित कर सकते हैं। मूल मात्रक जो है आ, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या सात है और यहाँ पर हम सात जो है उनको देख लेते हैं। एसआई मूल राशि एवं उनके मात्रक देख लेते हैं। जैसे यहाँ लंबाई के लिए, लंबाई के लिए जो है मीटर की आवश्यकता होती है और इसका प्रतीक एम है। द्रव्यमान के लिए किलोग्राम केजी, समय सेकंड एस, विद्युत धारा एम्पियर ए से प्रदर्शित करते हैं, ताप केल्विन से और इसका मात्रक है के, सॉरी प्रतीक है इसका के, और पदार्थ का परिमा परिमाण मोल एम ओ एल, और ज्योति तीव्रता कैंडेला सी डी इसका मात्रक है, सॉरी प्रतीक है। इस प्रकार से जो है यहाँ पर हमने सात को देखा है, लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप और पदार्थ का परिणाम और ज्योति तीव्रता को हमने देखा है। ऐसा ही मात्रा इनके हमने देखे हुए हैं और उनके प्रतीक देखे हैं। साथ ही यहाँ पर आगे देख लेते हैं व्युत्पन्न मात्रक। ऐसे सभी भौतिक राशियों के मात्रक जिन्हें मूल मात्रकों के संयोजन से व्यक्त किया जाता है व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं विशिष्ट नामों एवं प्रतीकों वाले ट्वेंटी टू यहाँ पर जो है एसआई व्युत्पन्न मात्रक यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे हम यहाँ पर बात कर हम यहाँ पर बात करते हैं समतल कोण, तो इसको जो इसका मात्रक है रेडियन, इसको आर ए डी से प्रदर्शित करते हैं। घन कोण जो है, घन कोण है स्टेरेडियन एस आर, आवृत्ति हर्ट्ज एच जेड से प्रदर्शित करते हैं इसको, बल न्यूटन से एन, दाब प्रतिबल पास्कल पी ए से प्रदर्शित करते हैं इसको, और ऊर्जा कार्य ऊष्मा की मात्रा जूल जे से प्रदर्शित करते हैं। आगे हम देख सकते हैं यहाँ पर शक्ति रेडिएंट फ्लक्स वाट डब्ल्यू, विद्युत आवेश कूलाम सी, वोल्टता विद्युत विभवांतर वोल्ट वी, विद्युत धारिता फैराडे एफ, विद्युत प्रतिरोध ओम, विद्युत चालकता सीमेंस एस से प्रदर्शित करते हैं, चुंबकीय फ्लक्स वेबर डब्ल्यू बी, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व टेस्ला टी। आगे है प्रेरकत्व हेनरी एच, तापमान डिग्री सेल्सियस सी, ज्योति फ्लक्स ल्यूमेन I am, प्रदीप्त घनत्व लक्स एल एक्स, एक रेडियो न्यूक्लाइड की सक्रियता वैकुरल बी क्यू, अवशोषित विकिरण मात्रा ग्रे जे वाई। आगे है विकिरण मात्रा सम, समतुल्य सी वाइड एस वी, और है उत्प्रेरक सक्रियता कैटल के ए टी। तो इस प्रकार से जो हमने यहाँ पर व्युत्पन्न राशियों को देखा है। आगे हम देखते हैं मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली। वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली पर मान्य प्रणाली सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट्स है एस आई। और यहाँ पर प्रकाश वर्ष जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ पर का प्रयोग अधिक प्रकाश वर्ष का प्रयोग अधिक लंबी दूरी को मापने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर एक्चुअली खगोलीय दूरी जो होती है उसको मापने के लिए प्रकाश वर्ष का यहाँ पर उपयोग किया जाता है। दूरी का मात्रक है और कैसी दूरी, जो खगोलीय दूरी, जो लंबी दूरी होती है उसको मापने का काम होता है प्रकाश वर्ष के द्वारा। तो यहाँ पर जो है एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। तो यहाँ पर इसको भी याद रखना है। साथ ही प्रकाश वर्ष जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है। और यहाँ आगे देखते हैं एक नाटिकल मील, नाटि एक नाटिकल मील होता है एक हज़ार आठ सौ बावन मीटर के बराबर होता है। आगे देखते हैं हम मेगावाट बिजली के मापन की इकाई है जो विद्युत उत्पादन केंद्र में उत्पन्न की जाती है। एक मेगावाट बराबर होता है टेन की पावर सिक्स मिलियन वाट। और यहाँ पर देख लेते हैं हम क्यूसेक, क्यूसेक जो है जल प्रवाह की दर को मापने के लिए मापने की इकाई है। क्यूसेक जो होता है जल प्रवाह की दर को मापने की इकाई, ये, ये क्यूसेक बराबर होता है अट्ठाईस दशमलव थ्री वन सेवन लीटर प्रति सेकंड होता है। और आगे देख लेते हैं, वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है डॉब्सन से, डॉब्सन से मापी जाती है ओजोन परत की मोटाई। और यहाँ पर एक डॉब्सन इकाई बराबर होता है two point six nine into ten की पावर ट्वेंटी ओजोन अणु प्रति वर्ग मीटर। आगे देख लेते हैं बल। बल का जो सी जी एस पद्धति में मात्रक है डाइन होता है और एस आई पद्धति में न्यूटन होता है। और एस आई मात्रक न्यूटन होता है, एक न्यूटन बराबर टेन की पावर फाइव डाइन होता है। तो इस प्रकार से आज हमने जो है मात्रकों के बारे में देखे हैं। और भी बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं एक्सीलेंस स्कूल मॉडल स्कूल की परीक्षा की तैयारी के लिए, जो कि पिछले सालों में मैंने बनाए हैं, उनको भी आप ज़रूर देखिए और उनसे भी आप तैयारी करिए। और भी आगे मैं वीडियो बनाते रहूँगा दोस्तों सभी विषय को लेकर के, और बहुत अच्छे से आपकी तैयारी इसमें हो जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको मिल सकें। वीडियो देखने के लिए आपको थैंक यू सो मच।